हेलो फ्रेंड्स यू आर वेलकम टू माई चैनल वरेंदराज व्लॉग्स और इस व्लॉग में मैं अपना इस्टेज रूम आपको दिखाने वाला हूँ मतलब दिखाने नहीं वाला हूँ एक्छिली देखोगे तो आप हैई बस मैं अपना इस्टेज रूम क्रिएट करने जा लेकिन इधर काफी ज्यादा जगा है वैसे बहुत ज्यादा जगा है कि यहां पर पढ़ने लाइक हो जाता है और रीजन यह है यहां पर यहां पर बढ़ने बहुत ही तेज रहता है इसलिए मैं यहां पर पढ़ता हूँ इसलिए नेटवर्क बहुत तेज रहता है तो अधर देखोगे तो यह सब टाइम टेबल था में यहां पर मैं बैठता था यहां पर पढ़ता था मेरे लिए काफी इनफ प्लेस था यह और यहां पर कुछ लगे हुए थे फॉर्मुला जाएंट टाइम टेबल बहुत कुछ था जो लिखा हुआ था नॉलेज के लिए सब का सब कलर उतर गया यार सब मतलब कुछ अब लिखी नहीं है मतलब सादा पेपर एक दम और यहां पर मैंने बहुत सारी नौलेज़ वाली चीज़े लिखी थी यह से फॉर्मूला टाइम टेबल और बहुत जरूरी जरूरी चीज़े यहां पर मैंने बैठता था कि मैंने जानवूज के शंकर जी का सामने लगा था ताकि वाशिरवात दे रहे हमको और यहां पर एक बोर्ड था मोबाइल चार्ज वास करने के लिए यहां पर भी बहुत कुछ जब मैं हाइज स्कूल में पढ़ता था तो मैंने टाइम टेबल लगा रखा था कि मैं कब से कौन टाइम तक कौन पढ़ूंगा मैं सभी टाइम को इन टाइम से पढ़ता था इंजक्त ताइम से इतना बज़ा यह एक सब्जेक्त को में लगबग संटन मैं देता था कि और चसे टूर्च बेवल गया तो मेरा दिल तोड़ गया है और यहां पर भी टाइम यह एक डीम करते जाता था new time table होगा I am sure इसके अंदर देखिए new time table आ गया अभी इसका कोई काम नहीं है वैसे और फिर इसके अंदर फिर से new time table आएगा देखिए इसके अंदर फिर से new time table ओ भाई खुल जाया इसके अंदर फिर से एक निव टाइम टेबल और इसके अंदर फिर से एक निव टाइम टेबल हो और यह देखिए इसके अंदर एक निव टाइम टेबल और फिर इसके अंदर एक टाइम टेबल यह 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 टाइम टेबल था स्कूल के लिए देखिए हां पर स्कूल लिखा न इसकूल जाओंगा उ फिर एक्जाम कैंसल हो गया यह देख सकता आप लोग यहां पर है यह टाइम टेबल और इसके अंदर भी कोई होगा I think नहीं नहीं इसके अंदर नहीं था यह पहला था इसके बाद से मैं यह सब लगभग एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ आठ टाइम टेबल था सबको मै अब यहां पर में बहुत सारे पहन रखता था बहुत कुछ एक फोटो दिखाएंगे आपको उसमें आप समझ जाओगे कि कैसा था पुछ और यह सब फाल तुषको जाढ़ना पड़ेगा भी सब सही करना पड़ेगा यह देख सकते हो आप यहां पर मीं बैठता था था इस एकदम यहां पर मैं एक गद्धी टाइप में होती ही वो लगा के बैटा था बहुत अच्छा लगता था यह भी बढ़िया सजा हुआ था बहुत बिकार हुचका है अब इसमेट्री है यह सब सही करना पड़ेगा इसको तो गाइस सबसे पहले तो इसको मुझे साफ करना पड़ेगा एक गंदी कप गंदा नहीं कपड़ा लेगा फिर भी साफ तो करना ही पड़ेगा आरम करते इसको लेट्स स्टार्ट कि मैंने चेर और टेबल दोनों के दोनों यहां से निकाल ली है क्योंकि सफाई कर दीना यह भी यह भी यह जाड़ देता हूं मैं वाइट कदर कर को युजलेस है इसे भी जाड़ना पड़ेगा और नया लगाना पड़ेगा इसको मुझे अभी फैकना पड़ेगा जारू फैकने तो गाइस नॉर्मल वाली सबस्पाइब होगी अभी में जारू लगाने वाली बच्छी है जारू लगा देते हैं यार मुझे खेते हैं तो वाइज अभी मरलब थोड़ साफ सफाई हो चुगी है बाकी से स्टेट करना है मलब सामान लाखके रखना है टेबल और यह सब रखना पड़ेगा और यहां पर थोड़ा पोस्टर है और लगाना होगा तो लगा दूँगा मरलब यहीं सब लिखके लेकिन वो तो टाइम क से रख देता हूं यार अभी बहुत आधा समल लो अधा कुल साफ सफाई भी बना नहीं है बहुत कुस्का है तो तो में तो अभी पढ़ने लाइक तो बनी चुका है यह देख सकतो एस्टेडी टेबल एक मैंने रख दी यहां पर और स्क्यूपर एक लगाई हुई जिससे डायरेक्ट लाइक कॉपी पर पढ़ती है और पढ़ने में असानी होती है लाइक की कमी नहीं होती इधर भी एक लाइट है और बैक साइड में टांग रखा है और बुक्स यह नीचे टेबल पर मैं रख रूँगा अभी जेस्ट मैंने भी स्टार्ट ही किया है तो ही तो बस वैसे पाढ़ने लाइक बनाए तो दिरे दिरे सब कुछ एड होते जाएंगे अच्छा होता जाएगा तो बस पाढ़ने लाइक तो बनी गया है तो गाई रात के दस बज़ रहे हैं और मेरा इस्ट्री रूम देखी रहे हो आप तूरा बनके रेडी हो गया यहां पर लाइट लगी है ताकि मैं डायरेक्ट अगर पढ़ता हूं तो यहां बर डायरेक्ट लाइट पढ़े कॉपी पर और नीचे मैं यहां बुक्स रग दोंगा अभी जो भी है सब बैग में है तो बस यहीं तक यह वीडियो थी बाकि आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट मे की जरूर बताना और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा जिसी के साथ इस व्लोग को ही ख़त करते हैं ठाइब पर वाचिंग में और इंस्ट्रेश्टिंग व्लोग में तब लिए बाइबाए